अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my YouTube channel. पिछली वीडियो में हमने ये देखा था कि Pakistan Stock Exchange के Automobile Sector के बेस्ट Dividend Stocks कौन से हैं। इस वीडियो में हमने देखना है कि Pakistan Stock Exchange के Automobile Parts and Accessories Sector के बेस्ट Dividend Paying Stocks कौन से हैं। तो इससे पहले कि हम कंप्यूटर स्क्रीन पे जाएं और हम सारे डिविडेंड्स का डाटा देखें Automobile Parts and Accessory Sector के, उन लोगों के लिए जो नए हैं Pakistan Stock Exchange में, मैं ये बताता चलूँ कि Dividend Stocks वो होते हैं जो कि आपने मसलन किसी भी कंपनी के अगर एक हज़ार स्टॉक्स ले लिए या इवन एक स्टॉक ले लिया या जितने भी ले लिए, तो वो उन स्टॉक्स के अगेंस्ट अगर आपने स्टॉक्स लेके रखे हुए हैं तो वो साल में ना आपको दो तीन दफ़ा, अक्सर कंपनीज चार दफ़ा भी और अक्सर कंपनीज एक दफ़ा या दो दफ़ा आपको कुछ प्रॉफिट जो उनको होता है वो आप आपके अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर देते हैं, क्योंकि आप नए स्टॉक्स खरीदें और आप उस कंपनी में आपकी ओनरशिप में आपका हिस्सा बन जाता है इस तरह से, तो वो कुछ प्रॉफिट भी दे देते हैं। इसके साथ कुछ कंपनीज जो है वो बोनस शेयर्स भी देती हैं। मसलन अगर आपने सौ स्टॉक्स रखे हुए हैं तो वो किसी एक साल बीस शेयर्स आपको दे देंगी और यानी कि फिर आपके एक सौ बीस शेयर्स हो जाएंगे, अगले साल बीस और दे देंगी, एक सौ चालीस हो जाएंगे, तो इस तरह भी देती हैं। और कुछ कंपनीज जो है वो इस तरह पे आउट नहीं देती, लेकिन उनके स्टॉक की प्राइस आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती रहती है, तो वो अगर प्रॉफिट हो रहा हो तो वो फिर आप जब सेल करते हैं तो वो फिर जो है उसी वक्त उसकी आपको फ़ायदा होता है। तो डिफरेंट कंपनीज जो है वो डिफरेंट तरह से प्रॉफिट शेयर करती हैं अपने शेयर होल्डर्स से। Dividend Paying Stocks इसलिए बेहतर होते हैं कि मसलन आपने ख़रीदी हुई है कंपनी, तो अगर पाँच साल बाद उसकी प्राइस थोड़ी सी नीचे भी जाती है तो ओवर the five years उन्होंने काफ़ी आपको Dividend भी दिया होगा, तो वो आपको इतना परेशानी नहीं उसके बाद चीज़ की होती कि प्राइस नीचे चली गई तो मेरा बिल्कुल नुकसान हो जाएगा, उससे आपको फ़ायदा ही हुआ होता है। अक्सर पाँच साल में तो शायद शेयर प्राइस से काफ़ी ज़्यादा भी Dividend आपको दे चुके हों वो। तो खैर कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं कि Pakistan Stock Exchange के Parts and Accessories Sector के बेस्ट Dividend Stocks कौन से। अच्छा, पिछली वीडियो में Pakistan Stock Exchange के Automobile Sector के हमने बेस्ट Dividend Paying Stocks को देखा था और इस वीडियो में हम देखेंगे Pakistan Stock Exchange के Automobile Parts and Accessories Sector के बेस्ट Dividend Stocks को। इसमें हम सारे स्टॉक्स जितने भी होते हैं वो लिस्ट कर लेते हैं, उसके सिंबल, उसकी पाँच साल पुरानी प्राइस, करंट प्राइस, फिर ये dividend yield percent of last six years. Dividend yield percent ये होता है कि मसलन आपने जो Investment की हुई है उसका कितना परसेंटेज ये पे करें। मसलन अगर टेन परसेंट लिखा हुआ है तो वो लाख रुपए पे दस हज़ार रुपये इस तरह होता है। और फिर उसके बाद इसकी जो हमारी पाँच साल पुरानी परफॉर्मेंस है। अच्छा, ये सारी लिस्ट कर ली कंपनीज और उनका डाटा। इसमें सबसे पहले तो हम उन सब शेयर्स को निकाल देते हैं जो जिन्होंने फाइव परसेंट से कम पेमेंट की हुई है Dividend की। ये तो राइट अवे ये छः से सात कंपनीज जो है ना वो डिसक्वालीफाई हो गई ऑटो पार्ट सेक्टर से। अब ये रह जाती हैं दो कंपनीज। इसमें जो बी डब्ल्यू एच एल है, बलूचिस्तान व्हील्स लिमिटेड, इन्होंने 58% इनकी प्राइस जो है वो भी ग्रो हुई है और इन्होंने ये डिविडेंड्स दिए हैं तकरीबन 5.48%। आजकल अगर वैसे भी अगर बैंक अकाउंट में भी रखा जाए तो इससे ज़्यादा पेमेंट आ जाती है। इसके भी सिमिलर है, लेकिन इसमें एक चीज़ डिफरेंट है कि इन्होंने बोनस शेयर्स वगैरह काफ़ी दिए हुए हैं। इसका असल में ये है कि इसने एक तो लास्ट Dividend इनका काफ़ी अच्छा था तो हो सकता है आगे भी अच्छा है। दूसरा इन्होंने 80% तक बोनस शेयर्स दिए हुए हैं एटलस बैटरी लिमिटेड ने, 80% बोनस शेयर्स, वो भी तीन पोर्शंस में। तो ये मैंने उसकी कैलकुलेशन की है पिछले पाँच साल में। अगर पाँच साल पहले आपने सौ इनके स्टॉक्स लिए होते तो वो अब तक डबल हो गए होते, यानी कि क्वांटिटी भी उनकी डबल हो गई होती। प्राइस तो काफ़ी ऊपर चली जाएगी ना, क्वांटिटी उनकी डबल हो गई होती, क्योंकि इन्होंने तीन पोर्शंस में पेमेंट की है और तकरीबन 101 स्टॉक्स एक्स्ट्रा दिए हैं। बोनस शेयर्स का मतलब होता है कि वो पूरे शेयर्स ही दे देते हैं। एक दफ़ा इन्होंने कोई फोर्टी परसेंट दिए हैं, फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट दिए हैं, इस तरह करके टोटल इन्होंने एटी परसेंट तक बोनस शेयर्स दिए हैं। तो ये अगर आपने पाँच साल पहले सौ लिए होते तो ये अब तक एक सौ एक तो कम सिर्फ शेयर्स हो जाते, फिर फोर्टी परसेंट इसकी प्राइस भी ऊपर गई है और उसके एडिशनली फाइव परसेंट इन्होंने एवरेज Dividend भी दिया है। तो ये आपका रिटर्न ऑन Investment जो है वो तकरीबन शायद डेढ़ सौ परसेंट से भी ऊपर होना था, क्योंकि प्राइस भी ऊपर जा रही है, फिर उसके बाद Dividend भी आ रहा है, फिर बोनस शेयर्स भी आ रहे हैं। तो आज की वीडियो में हमने मेरे ख्याल है इसको भी, ये भी क्योंकि कम है तो इसको छोड़ देते हैं। तो ये स्टॉक हमने चूज़ कर लिया है ये अपनी मेन लिस्ट के लिए, जो कि हम एक पूरी लिस्ट बना रहे हैं। तो इसमें मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऐड कर दिया था। इसमें जैसे देखें एटलस बैटरी लिमिटेड फोर्टी परसेंट तक प्राइस ग्रोथ, एटी परसेंट बोनस, यानी कि एक सौ एक शेयर आपको मिल जाते सौ शेयर्स पे विद कंपाउंडिंग, यानी कि अगर आपको पहली दफ़ा मिले आपने कोई नहीं बेचे, फिर और मिले, फिर और बेचे, इस तरह। फिर लास्ट पे ये फाइव परसेंट एवरेज Dividend भी आ गया। Dividend के लिहाज से ये कम है, लेकिन ओवरऑल ये देखें तो ये बड़ा ऊपर जा रहा है। तो ये हमारी एक लिस्ट है अभी तक की, जो हम नाइन सेक्टर में से फोर्टीन स्टॉक्स कर चुके हैं कलेक्ट। ये लिस्ट इंशाल्लाह आगे ग्रो करेगी, क्योंकि मैंने और भी सेक्टर्स की वीडियोस बनानी है, उसके लिए आप ये सब्सक्राइब कर लें चैनल। तो जैसा कि आपने देखा कि एटलस बैटरी लिमिटेड एक ऐसा स्टॉक था जिन्होंने ना सिर्फ Dividend दिए हुए थे बल्कि 80% तक बोनस शेयर्स भी दिए हुए थे, वो भी तीन पोर्शंस में, कभी 40% दे दिया, कभी कुछ और दे दिया 20% तक। तो ओवरऑल अगर आपने पाँच साल पहले एटलस बैटरी के सौ शेयर्स खरीदे होते तो वो आज 201 शेयर बन चुके होते, क्योंकि उन्होंने 20% एक दफ़ा दिया, फिर उन वो सारे मिलके 120 हो गए, फिर उस पर 20% दिया, वो सारे मिलके और ज़्यादा हो गए। तो इस तरह ओवरऑल आपके 201 स्टॉक्स हो चुके हुए होते। एक तो वो फिर उसकी 40% तक प्राइस भी बढ़ी है शेयर की, वो फिर 5% तक एवरेज Dividend हर साल भी वो देते रहे, तो वो इस तरह करके काफ़ी अमाउंट बन जाती है। तो इस तरह से हमने उसको अपने जो अच्छे Dividend या पे आउट्स देने वाले स्टॉक्स की लिस्ट है उसमें शामिल कर लिया। ये हमारी लिस्ट आहिस्ता आहिस्ता और ज़्यादा ग्रो करेगी क्योंकि हमने Pakistan Stock Exchange के बाकी सेक्टर्स के लिए भी इस तरह की वीडियोस बनानी है। इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरा hit thumbs up if you like this video. See you in the next one. Thanks.